हाय एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी के एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट English Grammar का लेक्चर वीडियो लेकर आ गया हूं दोस्तों, जिसमें हम पढ़ने वाले हमारे जितने भी स्टैंडर्ड्स इसमें होते हैं, चाहे हम बात करें seven standard, eight standard, nine standard, ten standard and चाहे आप इलेवन ट्वेल्थ में क्यों ना हो, हर एक स्टैंडर्ड को ये पर्टिकुलर टॉपिक जो है आज का हमारा English Grammar का वो आपको यूज होने वाला है एंड बहुत ही इंपॉर्टेंट लगने वाला है। तो आज के इस English Grammar के लेक्चर नंबर 6 में हम देखने वाले हैं दोस्तों एक टॉपिक जो कि बहुत ही बेहतरीन टॉपिक माना जाता है और हर इंग्लिश के एग्जाम में ये क्वेश्चन जरूर से पूछता है, जो कि होता है आपका essay राइटिंग। ठीक है जी हाँ, हम बात करने वाले हैं आज rules to write an essay. Generally क्या होता है कि हम बचपन से essay लिखते आते हैं, ठीक है ना, बट कोई भी आज तक बहुत अच्छे मार्क्स नहीं स्कोर कर पाता है, क्योंकि हमने बचपन से देखा है कि हम लोग को अगर कोई टॉपिक दे दिया जाता है, लाइक अगर मैं एग्जांपल के तौर पे बोलूं कि write an essay on favourite festival, अगर फेवरेट फेस्टिवल के ऊपर दे दिया तो आप क्या बोलते हैं, my favourite festival is Diwali, Diwali में हम ये करते हैं वो करते हैं, मतलब इसका कोई भी एक सीक्वेंस नहीं होता है। जिस प्रकार मैंने इसके पहले के लेक्चर में जब English Grammar का मैंने प्रीवियस वीक में एक लेक्चर लिया था और उसमें मैंने बताया था कि how to write a letter, उसमें आपको एक फॉर्मेट बताया था कि आपको ये लिखना है, फिर ये लिखना है, फिर ये लिखना है, तो एक फॉर्मेट था, चाहे मैं बात करूं फॉर्मल लेटर के केस में, इनफॉर्मल लेटर के केस में, तो दोनों ही चीज मैंने उस लेक्चर में एक्सप्लेन किया है। अगर आपने वो हमारा लेटर वाला जो पर्टिकुलर लेक्चर था प्रीवियस वाला, इसके पहले का लेक्चर एक वीक पहले मैंने डाला था, तो नहीं देखा है तो आप जाके देख लेना, बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर वीडियो था दोस्तों वो। तो आज हम बात करेंगे how to write essay. तो टोटल बहुत सारे रूल्स होते हैं इसके, तो आज मैं आपको 7 Important Tips या फिर 7 इंपॉर्टेंट रूल्स आप बोल सकते हो वो बताने वाला हूं। एंड उसके हिसाब से अगर आप essay लिखोगे, जो भी टॉपिक आपका दिया रहेगा उसके हिसाब से लिखोगे, definitely you will get good marks in your essay. Out of 10 marks है तो आराम से आप 7 टू 8 मार्क्स जो है स्कोर कर सकते हो उसमें। ठीक है दोस्तों, शुरुआत करते हैं सबसे पहले कि आपको essay में शुरुआत कैसे करनी है। लेट सपोज कि आपको जो भी टॉपिक दिया रहेगा, सबसे पहले रूल नंबर 1 जो है, टिप नंबर 1 जो है, आपका जो भी टॉपिक दिया है, लेट सपोज 3-4 आपके पास ऑप्शन आ जाते हैं, फेवरेट फेस्टिवल है, फेवरेट क्रिकेटर है, फेवरेट स्पोर्ट्स है, या फिर जो भी पर्टिकुलर टॉपिक है, सबसे पहले आपको डिसाइड करना होगा your topic. That is first, सबसे इंपॉर्टेंट आपके मन में आपको डिसाइड कर लेना होता है your topic, decide your topic. ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है यहाँ पे। अगर आपने अपना टॉपिक डिसाइड कर लिया और आपके मन में एक, बोलते हैं ना हम लोग, एक तरीके से फ्लो चार्ट क्रिएट कर लिया, एक मन में एक बिठा लिया कि यस मुझे ये टॉपिक के बारे में अच्छे से बोलना आएगा, अच्छे से लिखना आएगा, तो वो चीज आप डेफिनेटली कर पाओगे। नहीं तो क्या होता है ना कि आपके पास 3-4 ऑप्शंस आ जाते हैं तो आप बोलोगे कि नहीं इसके बारे में अगर मुझे थोड़ा पता है तो मैं लिख सकता हूं, लेकिन ऐसा नहीं होता है दोस्तों कि जिस चीज के बारे में अगर आप पूरी जानकारी रखते हो वही टॉपिक को आपको सिलेक्ट करना होगा। तो choosing the correct topic is first priority, ये आपको याद रखना है कि सबसे पहला इंपॉर्टेंट टिप यही है कि ऐसा टॉपिक डिसाइड करो जिसके बारे में एटलीस्ट आपको 30 टू 40% नॉलेज हो, उसके बारे में डिसाइड करो। ठीक है दोस्तों, तो ये था हमारा सबसे पहला टॉपिक, that is सबसे पहला tip, that is number 1। Second, आपको ये देखना है कि वो जो भी टॉपिक आपने चूज किया है उसके बारे में आपको एक कंसेप्ट क्लियर करना है। ठीक है, तो आपका जो भी टॉपिक रहेगा उसका थॉट्स जो भी आएगा आपके मन में, ठीक है ना, थॉट्स जो भी आ रहा है जो भी आइडियाज आपके मन में आ रहे हैं उसका क्या करो, एक तरीके से एक फ्लो चार्ट जो है दोस्तों बिल्डअप कर लो अपने मन के अंदर। फ्लो चार्ट डिसाइड कर लो कैसे उसको आप एक्सप्रेस करोगे वर्ड्स के अंदर, वो अपने मन में आप बिठा लो। क्योंकि दोस्तों भले ही हमको टाइम मिलता नहीं है, पहली बात तो यही होता है कि हमारा जो पेपर होता है like two to three hours का पेपर होता है, उसमें हमें टाइम मिलता नहीं है। तो आप इतना जो है, जो चीज मैं बोल रहा हूं वो ज्यादा टाइम मत लीजिएगा, आपके मन में within ten seconds to one minute के अंदर आपके अंदर एक थॉट्स क्रिएट हो जाना चाहिए। लेट सपोज मैंने डिसाइड किया कि I want to write an essay on my favourite cricketer. अब तुरंत क्लिक होना चाहिए कि मेरा फेवरेट क्रिकेटर कौन है। यस, विराट कोहली है। विराट कोहली कहाँ था पहले, कैसे आया क्रिकेट में, फर्स्ट मैच उन्होंने कैसा खेला, क्या क्या अचीवमेंट्स उन्होंने अचीव किए। तो ये थॉट जो है तुरंत मेरे अंदर ten to fifteen seconds to one minute के अंदर मेरे थॉट्स, एक्सप्रेशन, जो आइडियाज जो है वो मेरे मन के अंदर आ जाना चाहिए। क्योंकि अगर आपके पास एक आइडियाज आ गया, एक थॉट आ गया, एक वे ऑफ एक्सप्रेशन आ गया, तो you can write it down on your paper. ये सबसे पहले आप कर सकते हो, ठीक है। अब ये करने के बाद थर्ड चीज आपको क्या करना है, तीसरा चीज आपको ये देखना है दोस्तों कि आपको अभी अपने टॉपिक डिसाइड कर लिया, आपने उसका थॉट्स और आइडिया सब मन में डाल लिया, अब आपको शुरुआत करना है। तो सबसे पहले write down your ideas and thoughts. अब आपको शुरुआत करना है आपके इंट्रोडक्शन से। तो introduction part is very important. क्या होता है ना, जब भी हम लोग कोई भी essay का शुरुआत करते हैं, अगर आपने इंट्रोडक्शन ही सही से नहीं किया, आप कुछ भी लिख रहे हो, जैसे कि बहुत सारे लोग होते हैं जो लिखने में इंटरेस्टेड नहीं होता तो कुछ भी लिख के आ जाते हैं, माई फेवरेट फेस्टिवल इज ये, माई फेवरेट क्रिकेटर इज ये, Virat Kohli is very good guy, Virat Kohli lives in bungalow. तो ये कुछ इंट्रोडक्शन नहीं हुआ। आपको एक प्रॉपर तरीके से इंट्रोडक्शन देना है कि आप जो भी पहले टॉपिक कहना चाहते हो उसके बारे में आप बताओ कि आप किस बारे में चर्चा कर रहे हो। जो रीडर होगा, जो पढ़ रहा है आपका essay, जो चेक कर रहा है आपका, जो टीचर होगा, उसको पढ़ के मजा आ जाना चाहिए कि स्टार्टिंग में ही आप एक इंप्रेशन बोलते हैं ना, first impression is the last impression, ये आप अगर क्रिएट कर लिए ना उसके मन के अंदर, तो सबसे पहले आपको यहाँ पे एक तरीके से अच्छा मान लिया जाएगा और आपका जो essay बचा कुचा है वो आपको अच्छे से रीड किया जाएगा और अच्छे मार्क्स मिलने का आपको प्रोबेबिलिटी हो सकता है। तो your opening should clearly describe what you are going to say in that particular essay. आप जो भी चीज व्यक्त करना चाहते हो, आपकी जो फीलिंग्स essay के फॉर्म में जो लिखना चाहते हो, उसका जो ओपनिंग आप करोगे, इंट्रोडक्शन पार्ट जो भी रहेगा वो इतना अच्छा होना चाहिए कि आपको वो चीज समझ में आ जाए, जो रीड करने वाला है उसको प्रॉपर तरीके से यहाँ पे क्लियर हो जाए। सेकंड चीज यहाँ पे इंट्रोडक्शन में ये है कि जो भी आप लिखोगे उसको वेल ऑर्गेनाइज मैनर में लिखना है। ऐसा नहीं कि टूटी फूटी इंग्लिश लिखना है आपको, चलो इंग्लिश का प्रॉब्लम है, that is the secondary thing, लेकिन आपको ऐसा नहीं है कि कहीं से भी शुरुआत कर देना। आपको एक ऑर्गेनाइज तरीके से, यानी कि पैराग्राफ में आपको एक तरीके से लिखना है प्रॉपर, ज्यादा बड़े भी पैराग्राफ नहीं होने चाहिए, ज्यादा छोटे भी पैराग्राफ नहीं होने चाहिए, एक तरीके से वेल ऑर्गेनाइज मैटर में आपको लिखना है। तो ये सबसे पहले आपको यहाँ पे जो मैंने आपको बताया थर्ड जो आपका रूल था जो है इंट्रोडक्शन, वो आपको लिखना है, ठीक है ना। अब इंट्रोडक्शन होने के बाद आपको ध्यान देना है आपके बॉडी के ऊपर, यानी कि जो भी आप पैराग्राफ लिखते हैं उसके ऊपर आपको ध्यान देना है कि आप बॉडी में क्या लिखोगे। बॉडी मतलब एक तरीके से पैराग्राफ हो गया, जो आपका मेन essay का जो पूरा फॉर्मेट रहेगा उसको हम लोग बॉडी बोल सकते हैं। तो इंट्रोडक्शन के बाद आपको अपनी बॉडी लिखने की शुरुआत करनी है कि आप जो जो लिखना चाहते हो उसके अंदर लिखो। अब बॉडी लिखने के लिए भी बहुत सारी चीजें कि जब भी आप पैराग्राफ को स्टार्ट जब करोगे दोस्तों वहां पे, तो सबसे पहले जब आप सेंटेंस को स्टार्ट कर रहे हो तो वो एक कुछ अट्रैक्टिव लाइन से स्टार्ट होना चाहिए, ठीक है। तो कुछ ऐसे चीजें, कुछ ऐसी भावनाओं, कुछ ऐसी फीलिंग्स को वहां पे डालो एक तरीके से जो रीड करने वाला होगा उसको वहां पे पढ़ के ही मजा आ जाएगा और वो इंटरेस्ट दिखाएगा आपकी essay में रीड करने के लिए। नहीं तो कुछ ऐसे होते हैं स्टार्टिंग में आप बोरिंग लाइन लिख दोगे, कुछ भी लिख दोगे, नॉर्मल एज it is लिख दोगे तो वहां पे वो इंटरेस्ट नहीं दिखाएगा और आपको बिना चेक किए वो मार्क्स देके दो या तीन मार्क्स देके चला जाएगा टेन आउट ऑफ, तो आपको कुछ मतलब नहीं हुआ उतना मेहनत करके। लेकिन अगर आपने ध्यान दिया है एक पर्टिकुलर उसको फीलिंग्स के हिसाब से, आप पर्टिकुलर स्टेटमेंट के हिसाब से ऑर्गेनाइज मैनर में आप लिख रहे हो तो उसको इंटरेस्ट आएगा एंड वो धीरे धीरे और पढ़ना शुरू करेगा, ठीक है। तो ये चीज आपको करना है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज यही है कि आपको जो बड़े बड़े लॉन्ग जो स्टेटमेंट्स होते हैं ना वो नहीं लिखने, बहुत ही ज्यादा बड़े बड़े, avoid try to use long statement. आपको वो छोटे छोटे स्टेटमेंट जो होते हैं, जो अट्रैक्टिव होते हैं, वो यूज करना है, ज्यादा लंबा और बोरिंग पैराग्राफ जैसा नहीं लिखना है दोस्तों, क्योंकि ज्यादा बोरिंग हो जाएगा तो वो पूरा रीड नहीं करेगा और मार्क्स देके चले जाएगा, ठीक है। तो बोरिंग पैराग्राफ नहीं लिखना है और बार बार सेम वर्ड्स, रिपीटेटिव वर्ड्स जो होते हैं ना, ठीक है ना, I like him so much, I like him so much, आप बार बार वही चीज लिख रहे हो। For example Virat Kohli is my favourite cricketer, Virat Kohli is my favourite, that's why Virat Kohli is my favourite cricketer. तो ऐसा आप वर्ड्स बार बार अगर लिख रहे हो तो सामने वाला बोलेगा क्या यार इसको कुछ आता ही नहीं है, ये बार बार एक ही वर्ड लिख रहा है और पैराग्राफ को लंबा कर रहा है। तो ये एक निगेटिव इंपैक्ट क्रिएट कर सकता है। तो आपको अगर एक ही चीज को लिखना है तो आप दूसरे तरीके से आप लिख सकते हो, ठीक है ना, कि आपने पहले बोला कि I like him so much, क्यों लिख, क्यों, अ, लाइक कर रहे हो वो रीजन बताओ, ठीक है ना। बाकी लोग उसको पसंद करते हैं, आप इस तरह से ब-, बता सकते हो कि बाकी लोग पसंद कर रहे हैं, मतलब उसके अंदर कुछ क्वालिटी है तभी तो लोग पसंद कर रहे हैं, that's why मैं भी उसको पसंद कर रहा हूँ। तो एक डिफरेंट तरीके से आओ, घुमा फिरा के आओ, तो यहाँ पे वो अट्रैक्टिव लगेगा। तो ये चीज आप कर सकते हो, ठीक है। ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट मैंने बताने की कोशिश किया। फिर अब जो आप बॉडी आप लिख रहे हो दोस्तों, तो बॉडी के बाद आपको अपना पैराग्राफ को है ना उसको कंटिन्यू करना है, ठीक है ना। राइट योर पैराग्राफ, बॉडी के बाद आपको ये पैराग्राफ के हिसाब से लिखना है, मतलब जो भी आप कंटेंट लिख रहे हो, ठीक है, जो भी आप कंटेंट जो लिख रहे हो उसको पैराग्राफ के हिसाब से लिखना है। ऐसा नहीं कि पूरा का पूरा एक क्वेश्चन आंसर जैसा आप ब्रीफ लिखते हो, पूरा का पूरा भर दिया लाइन से, वैसा नहीं। आप जो भी बॉडी लिखना चाहते हो उसको एक योर पैराग्राफ के अंदर आपको एक सिस्टमैटिक तरीके से, और ज्यादा लॉन्ग पैराग्राफ नहीं होना चाहिए, एक सिस्टमैटिक तरीके से आपको वहां पे लिखना है। क्लियर है? तो ये था हमारा पांचवा। और इसमें भी आपको बहुत सारी चीजें करनी है कि आपको जो पैराग्राफ लिखना है वो एक ऑर्डरली मैनर में लिखना है और इस तरह से लिखना है वन बाय वन। यानी कि अगर आपने एक पैराग्राफ लिखा, फॉर एग्जांपल इंट्रो, इंट्रोडक्शन होने के बाद आपने एक पैराग्राफ लिखा, वो पैराग्राफ के बाद आप सेकंड जो पैराग्राफ लिख रहे हैं वो ऑर्डरली मैनर का होना चाहिए। यानी कि अगर आपने एक पैराग्राफ लिखा है और उसके बाद जो दूसरा पैराग्राफ लिखा है उसमें डिफरेंस नहीं होना चाहिए, वो सेम कंटेंट का होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आपने पहले पैराग्राफ में कुछ और बारे में बताया और सेकंड पैराग्राफ में आप कुछ और बता रहे हो, यानी कि लेना देना ही नहीं है, लिंक नहीं है। लिंक करना बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि तभी उसको इंटरेस्ट आएगा, जो रीडर होगा, जो चेक करने वाला होगा, उसको इंटरेस्ट आएगा कि आपने पैराग्राफ खत्म, पहला पैराग्राफ अगर आपने खत्म किया, अरे इसके बाद क्या आएगा, क्या लिखा है उसने, वो चेक करने के लिए वो दोबारा दूसरे पैराग्राफ में जाएगा। तो वो चीज आपको लिखना है कि सामने वाले का इंटरेस्ट बना रहे वहां पे। तो आपको वन बाय वन पैराग्राफ में लिखना है और साथ ही में कुछ ऐसे टर्म्स का यूज करना है जो नोवेल वर्ड्स जो यूज करते हो आप, इन शॉर्ट उसको जार्गन्स बोलते हैं। कुछ ऐसे वर्ड्स जो होते हैं ना जो, अ, डिफिकल्ट होते हैं, एंथुसियाज्म, ठीक है ना, कैसे कुछ हाई फाई बड़े बड़े वर्ड्स होते हैं जो एकदम तगड़े लगते हैं बोलने में। एंथुसियाज्म, एंथुसियाज्म मतलब जज्बा, कि Virat Kohli is a very enthusiast player, यानी कि बहुत जज्बे वाला प्लेयर है, वो कभी हार नहीं मानता है। तो वो जो आप यूज कर रहे हो ना, वो वर्ड का एक्सप्लेन भी करो। जैसे कि अगर मैं बोलूं कि Virat Kohli has very, uh, Is a very good player, आप ऐसा बोल रहे हो कि Virat Kohli is a very enthusiast player, तो एंथुसियास्ट का मीनिंग क्या होगा, तो आप वहां पे एक्सप्लेन करो कि yes because he is very hard working, he never give up, that's why is very enthusiastic player. तो आप ऐसा लिखोगे तो सामने वाले को समझ में आएगा कि ये जो वर्ड उसने लिखा है वो रट्टा नहीं मार के आया, उसको पता है उस वर्ड का मीनिंग, तो इससे एक अच्छा इंप्रेशन क्रिएट होता है। तो ये वर्ड भी ध्यान रखना कि कभी आप नॉवेल वर्ड, जार्गन वर्ड्स अगर आप यूज करते हो, ट्राई करो, यूज करो, अच्छी बात है, अच्छा इंप्रेशन पड़ता है, लेकिन उसका साथ में एक्सप्लेन करते जाओ थोड़ा अच्छी तरीके से, तो ये एक इंप्रेशन अलग तरीके से क्रिएट करेगा, ठीक है। और try to enter some emotions, आप वहां पे कुछ इमोशंस डालो, कुछ ऐसा चीज डालो कि सामने वाला जब पढ़े तो उसके अंदर एक इमोशंस आए, एक फीलिंग आए कि यार वो जो पढ़ रहा है और उसको मजा आ रहा है पढ़ने में, एक तरीके से वो फ्लैशबैक में चले जाए कि विराट कोहली के बारे में आपने अगर लिखा है my favourite cricketer के बारे में, तो उसको वो पढ़ के यार समझ में आया कि यार ये हुआ था विराट कोहली के लाइफ में और वो कहां से कहां उसने स्ट्रगल करके आया, उसने हार्डवर्क करके आया, तो वो उसको फील होना चाहिए लिटरली पढ़ के, तब जाके वो आपका essay जो होगा ना एक वर्थ होगा और उसको पढ़ने में इतना मजा आ जाएगा कि आपको वो टेन में से कम से कम एट नाइन मार्क्स लेके चले जाएगा, ठीक है। कुछ कुछ लोग तो ten out of ten marks भी स्कोर कर लेते हैं, ठीक है, जो कि बहुत ही अच्छे तरीके से उनका handwriting plus way of presentation काफी मैटर करता है उसमें। तो ये चीज आप भी कर सकते हो, जो कि बोलते हैं ना कोई चीज यहाँ पे नामुमकिन नहीं होती, तो अगर ये चीज आप कर रहे हो तो definitely you will get good marks. तो ये चीज आप कर सकते हो, इमोशंस डालो उसमें, फीलिंग्स डालो, एंड वो जो रीडर होगा उसको हिट करना चाहिए, ऐसा कुछ फीलिंग्स वहां पे एंटर करो, ठीक है। एंड एक और चीज हमेशा याद रखना, try not to copy others, आप दूसरे को कॉपी मत करो कि यार उसने क्या वर्ड्स यूज किया है, अपना जितना आप ओरिजिनल रखने की कोशिश करोगे, जितना जितना आप ओरिजिनल रखते हो दोस्तों उतना अच्छा रहता है। क्योंकि क्या होता है ना कि कभी भी जो चेक करने वाला होता है उसने आगे के भी दस पेपर चेक किए होंगे, आगे भी वो दस पेपर चेक करेगा, let's suppose example के तौर पे, तो वो जरूर उसके दिमाग में रहता है कि इसने क्या लिखा था, इसने क्या लिखा है और उसको क्या लिख रहा होगा, या फिर जो भी लिखा है वो दिमाग में रहता है, तो जरूर से कंपेयर करता है, यार इसने इसका छापा तो नहीं है, इसने इसे कॉपी तो नहीं किया है। तो कभी भी कॉपी मत करो, नहीं तो क्या होता है कि भले आपने उसका कॉपी नहीं किया होगा, उसने आपका कॉपी किया रहेगा, लेकिन आप फंस जाओगे बीच में। तो ये कभी मत करना, अपना ओरिजिनल आंसर रखो ताकि जो कंटेंट आप देना चाहते हो, जो प्रोबेबिलिटी आप देना चाहते हो, एक क्लासिक कंटेंट देना चाहते हो, वो वहां तक ओरिजिनल फॉर्म में पहुंच सके। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कभी भी कॉपी मत करना, आपका कंटेंट हमेशा यूनिक होना चाहिए, ये हमेशा याद रखो। एंड लास्ट में जो छठा पॉइंट मैं देने जा रहा हूं, सिक्स इंपॉर्टेंट टिप्स जो है आपके लिए, जो कि है राइट the conclusion. यहां पे आपको हमेशा से कंक्लूजन देना है, ठीक है ना। जैसे कि आप essay जब खत्म करने वाले, आपका मेन बॉडी और पैराग्राफ लिख के जब हो जाता है, तो आपको एक कुछ दो से चार लाइन का एक पैराग्राफ और ऐड करना है, जिसमें आपको कंक्लूजन बताना है कि ये जो मैंने essay लिखा उसका मेन कंक्लूजन क्या था, मैंने क्या व्यक्त करने की कोशिश की है, क्या फीलिंग्स मैंने बताने की कोशिश की है। कि अगर आप ये चीज प्रॉपर तरीके से लिख दोगे ना, और कंक्लूजन भी इस तरह होना चाहिए कि सामने वाले पीढ़ी को कुछ पढ़ के कुछ इंस्पिरेशन आए, यार उसने कुछ लिखा है और मुझे पढ़ के एक अच्छा लगा, तो that is the meaning of conclusion. तो आपको अच्छे से कंक्लूज करना है एंड बहुत इंपॉर्टेंटली यहां पे यह करना है कि आप कुछ मैसेज देना चाहते हो, ठीक है ना। आपने अगर विराट कोहली के बारे में लिखा तो आप एक मैसेज दे रहे हो सामने वाले को कि यस यार इसने इतना हार्डवर्क करके यहां तक पहुंचा, तो सोचो हम क्यों नहीं कर सकते, एक तरीके से आप मैसेज दे रहे हो, ठीक है। तो ऐसा कुछ आप बिल्डअप करने की कोशिश करो तो वो सामने वाले के मन में एक ऑरा क्रिएट हो जाएगा आपका, एंड वो सोचेगा कि yes you are very brilliant student, और आपको उधर का उधर ही वो खुश होकर मार्क्स देके चले जाएगा। एंड आगे भी जब वो कुछ और चेक करेगा आपका, तब आपके मन में, उसके मन में एक आपके लिए ऑरा क्रिएट हो जाएगा, एक तरीके से अच्छाईपन क्रिएट हो जाता है और वो आपको अच्छा मार्क्स देके हमेशा से देके जाएगा। ये चीज हमेशा याद रखना, ठीक है। और एक मेरा सातवां पॉइंट ये है दोस्तों, जो कि ये है हमेशा add the finishing quotes, add a finishing quotes. Finishing quotes का मतलब क्या होता है कि जब भी आप खत्म करो ना, एक कोट्स के साथ खत्म करो। जैसे हम लोग कुछ स्टेटस वगैरह डालते होंगे आपके फेसबुक पे, व्हाट्सएप पे, सोशल मीडिया पे हम लोग कुछ स्टेटस डालते हैं, ठीक है ना। वैसे यहाँ पे ना एक कोट्स लिखा करो, कुछ ऐसे लाइन, पंच लाइन जिसको हम लोग बोलते हैं, कुछ ऐसा लाइन जो सामने वाले को पढ़ के मजा आ जाए। तो कंक्लूजन जब भी आप लिख रहे हो तो वो हमेशा कोट्स में खत्म होना चाहिए, ठीक है ना। कोट्स में खत्म ये होना चाहिए कि लेट सपोज कि आप जो भी लिख रहे हो, ठीक है, एक मैं अपनी तरफ से कोट देना चाहता हूं आप लोग के लिए कि अनसक्सेसफुल इंसान वो नहीं होता है जो बार बार फेल होता है, ठीक है। अनसक्सेसफुल इंसान वो नहीं होता है जो बार बार फेल होता है, अनसक्सेसफुल इंसान वो होता है जिसने कभी ट्राई ही नहीं किया अपनी लाइफ में। तो ये चीज याद रखना कि आप हमेशा ट्राई करते रहना कुछ ना कुछ चीज के लिए। ये तो हम पढ़ाई की बात कर रहे हैं, लेकिन आपके लाइफ में भी अगर कुछ भी ऐसा चीज है दोस्तों, कभी भी गिव अप मत करना, भले ही आप दस बार फेल क्यों ना हो, ग्यारहवीं बार जरूर से पास हो जाओगे, ये मेरी गारंटी है। तो ये जरूर से करके देखना। तो दोस्तों आज का ये हमारा इंग्लिश का लेक्चर यहीं पे स्टॉप होता है, जिसमें आपको मैंने बताने की कोशिश की है कि किस तरह से हम लोग एक वेल मैनर, एक वेल तरीके से एसे लिख सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं कि ये टॉपिक एंड ये जो एसे रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट टिप्स था, जो मुझे पता था, ठीक है, वो मैंने आपको देने की कोशिश की। मैंने भी अपने लाइफ में इसको यूज़ किया है एंड मुझे काफ़ी अच्छा रिवॉर्ड भी मिला है इस चीज़ का, एस्से का। तो जरूर से आप अपने लाइफ में इसको इंप्लीमेंट कीजिए एंड लास्ट में जो मैंने कोट बताया उसके बारे में भी सोचिए एंड जरूर से अपने लाइफ में कामयाब भी है। तो आज के लिए इतना ही, जल्द मिलेंगे आपके सामने एक और नए बेहतरीन टॉपिक के साथ। तो आज के लिए इतना ही। कैसा लगा हमारा ये आज का लेक्चर वीडियो English Grammar का, that is important tips for essay, please हमें कमेंट करके बताइएगा, अपनी राय और सजेशन जरूर से दीजिएगा दोस्तों। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है, यूजफुल लगा है फ्रेंड्स, तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने सारे फ्रेंड्स लोगों के साथ, फटाफट से शेयर कर देना। एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि जब भी हम लोग वीडियो लेकर आएंगे आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.